जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। kangana ranaut बॉलीवुड की ऐसी अदाकारा हैं जिनके के ऊपर न जाने कितने केस चल रहे हैं। केस क्यों चल रहे हैं? सिर्फ इसीलिए क्योंकि काफ़ी बेबाकी के साथ अपनी बात रखती हैं। अभी कल की ही बात है, उन्होंने diljit dosanjh के ऊपर निशाना साधते हुए कहा था कि भैया गिरफ्तारी के लिए तैयार रहें। diljit dosanjh का भी इसके ऊपर जवाब आया और अब कंगना ने वीडियो जारी करके सबसे माफ़ी भी मांगी। क्या कुछ हुआ इस पूरे घटनाक्रम में और ऐसा क्या हुआ कि कंगना ने माफ़ी मांगी है, वही बारे में हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में। लेकिन यहाँ पर बात सिर्फ और सिर्फ diljit dosanjh की नहीं, कई सारे ऐसे, अ, पंजाबी सिंगर्स हैं जिनकी स्टोरीज निकल कर सामने आई हैं, जिन लोगों ने इस बारे में बात करी कि भाई पंजाब में जो भी कुछ हो रहा है गलत हो रहा है। मतलब जब खालिस्तान वहाँ पर, अ, असामाजिक गतिविधियाँ फैला रहा था तब इन लोगों ने कुछ भी नहीं किया था। एक सिंगर है, उसने तो ऐसी तस्वीर, अ, पोस्ट करी भारत के नक्शे की जिसमें कि पूरा नॉर्थ ईस्ट कटा हुआ था और इवन पंजाब और कश्मीर भी कटा हुआ था। हालांकि बैकलैश के बाद वो तस्वीर हटा ली गई, लेकिन अकेले वो नहीं, उसके अलावा कई सारे ऐसे पंजाबी सिंगर्स हैं जिन लोगों ने इस तरह की तस्वीरें पोस्ट करी और दुख जताया कि भाई पंजाब में जो भी कुछ हो रहा है गलत हो रहा है। और यहाँ पर पंजाब पुलिस का तस्वीर का इस्तेमाल कई जगहों पर किया गया, लेकिन यहाँ पर किसी ने भी अमृतपाल को लेकर कुछ भी नहीं कहा। खैर, यहाँ पर कई लोगों की मानसिकता भी निकलती हुई दिखाई दी है। हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कंगना के बारे में कि भाई आखिर कंगना ने किस बात को लेकर माफी मांगी है और diljit dosanjh ने किस तरीके से उनका जवाब भी दिया है। हाल ही में पंजाब पुलिस ने कट्टरपंथी सिख उपदेशक और खालिस्तान समर्थक अमृतपाल सिंह और उसके सहयोगियों के खिलाफ कार्रवाई शुरू करी। इन सब के बीच में kangana ranaut ने diljit dosanjh पर निशाना साधा। पोस्ट करके कंगना ने खालिस्तानियों का समर्थन करने के लिए diljit dosanjh की गिरफ्तारी की बात लिखी थी और अब इसके जवाब में दिलजीत ने भी एक पोस्ट शेयर किया है। kangana ranaut की बात करें तो diljit dosanjh ने भी उनको करारा जवाब दिया। उन्होंने अपने सोशल मीडिया की स्टोरी पर पंजाबी में लिखा कि मेरा पंजाब फलता फूलता रहे। सिंगर और एक्टर ने अपनी इस पोस्ट में हाथ जोड़ने वाला एक इमोजी भी साझा किया। हालांकि दिलजीत ने कंगना की पोस्ट पर सीधे तौर पर तो कुछ नहीं कहा, लेकिन इनडायरेक्टली या अप्रत्यक्ष रूप से इसको उन्हीं के पोस्ट का जवाब भी माना जा रहा है। बता दें कि कल यानी कि बुधवार को kangana ranaut ने इंस्टाग्राम पर फूड डिलीवरी ऐप स्विगी का एक पोस्ट साझा किया था। इस पोस्ट में कई तरह की दालें थी, जिसके कैप्शन में लिखा था कि पुलिस आ गई पुलिस। उन्होंने अपने ट्वीट में दिलजीत को टैग करते हुए लिखा कि बस मैं कह रही हूँ। उन्होंने इंस्टाग्राम स्टोरी में एक खालिस्तान स्टिकर भी ऐड किया जिसमें उन्होंने क्रॉस लगाया था। इस पोस्ट में कंगना ने लिखा था कि diljit dosanjh जी पुलिस आ गई पुलिस। kangana ranaut ने पंजाब पुलिस की कार्रवाई के बाद एक इंस्टा स्टोरी में diljit dosanjh को चेतावनी देते हुए लिखा था, खालिस्तानियों के समर्थन करने वाले सभी लोगों का अगला नंबर आ गया है, अगला नंबर तुम्हारा है, पुलिस आ चुकी है। ये वो वक्त नहीं है जब कोई भी कुछ करता रहे। देश के साथ गद्दारी या टुकड़े करने की कोशिश अब महंगी पड़ेगी, पुलिस यहाँ आ चुकी। इसके बाद kangana ranaut ने एक और पोस्ट लिखा, पहले तो ये diljit dosanjh बड़ी धमकियां देता था, अब कहाँ छुपे बैठे हैं ये सब, कितना दम कर उछलते थे और अब कैसे दुबक कर बैठ गए, प्लीज एक्सप्लेन। बता दें कि कंगना और दिलजीत के बीच सोशल मीडिया पर शाहीन बाग में प्रदर्शन को लेकर पहले भी ऑलरेडी बहस हो चुकी है।
लेकिन अब इस बार उनके जन्मदिन पर कुछ ऐसा हुआ है कि लोग अपने बाल खुजा रहे हैं। दरअसल कंगना ने एक वीडियो शेयर करके अब उन सभी से माफ़ी मांगी है जिनका उन्होंने कभी ना कभी दिल दुखाया है। kangana ranaut का ये वीडियो इस समय चर्चा में है, क्योंकि बर्थडे से एक दिन पहले उन्होंने पंजाबी सिंगर और एक्टर diljit dosanjh पर धावा बोल दिया था। कंगना ने दिलजीत पर निशाना साधते हुए ट्विटर पर लिखा था कि पहले तो सिंगर उन्हें धमकियां देते थे, लेकिन अब पता नहीं कहाँ डर के दुबक कर बैठ गए। अब कंगना ने बर्थडे के मौके पर एक वीडियो अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है और माफ़ी मांगी। साथ ही उन्होंने ट्रोल्स को भी शुक्रिया कहा है। वीडियो में कंगना ने कहा है कि आज अपने जन्मदिन पर मैं अपने माता-पिता का आभार व्यक्त करना चाहती हूँ। मेरे माता-पिता, मेरी कुलदेवी माँ अंबिका जी, जिन्होंने मुझे जन्म दिया, मेरे सारे गुरु श्री सदगुरु जी, मेरे सारे चाहने वाले, मेरे प्रशंसक, शुभचिंतक, परिवार, दोस्त जो मेरे साथ काम करते हैं, मेरी सहायता करते हैं, जिनकी वजह से आज जो मैं बन पाई हूँ वो बनी हूँ। मैं उन सभी का आभार व्यक्त करना चाहती हूँ। कंगना ने कहा कि उन सबका भी आभार मैं व्यक्त करना चाहती हूँ जो मेरे लिए निंदक हैं, आलोचनाएं करते हैं, मेरे शत्रु हैं। उन्होंने मुझे कभी आलस नहीं आने दिया, कभी मुझे सफल महसूस होने नहीं दिया, हमेशा लड़ना सिखाया, ये सिखाया कि किस तरीके से आगे बढ़ते रहना है। मैं हमेशा ही सबका अच्छा चाहती हूँ। मैं लाभ और हानि से उठकर हर किसी के बारे में अच्छा करने का सोचती हूँ। इसके चलते अगर मैंने कभी कुछ गलत किया हो, किसी को ठेस पहुंचाई हो या किसी का मन में दुख दिया हो तो मैं माफ़ी चाहती हूँ। मुझे लगता है कि मेरा जीवन बहुत ही सौभाग्यशाली है और मेरे दिल में किसी को लेकर कोई बैर भी नहीं। kangana ranaut के इस पोस्ट पर फैंस के काफ़ी रिएक्शन सामने आए, जहां फैंस एक्ट्रेस को बर्थडे विश कर रहे हैं तो वहीं कुछ इस वीडियो को diljit dosanjh से भी जोड़कर देख रहे हैं। 22 मार्च को कंगना ने diljit dosanjh को टारगेट करते हुए ट्वीट किया था कि पहले तो ये diljit dosanjh बड़ी धमकियां देता था, इनके खालिस्तानी फैंस ने कंगना के लिए ट्रेंड भी किया, किसके दम पे उछल रहे थे और अब किसके डर से कहां जाकर दुबक चुके हैं। सीधी सी बात है, यहाँ पर लड़ाई कुछ ज़्यादा ही आगे बढ़ गई थी। खैर जो भी हो, लेकिन अब कंगना ने यहाँ पर माफ़ी भी मांग ली। अब diljit dosanjh से डायरेक्टली तो माफ़ी मांगी होगी नहीं, और मुझे लगता भी नहीं कि इस माफ़ी को दिलजीत कंसिडर भी करेंगे। आपका क्या कहना है इस बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे सुनी फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।